करो योग रहो निरोग आज ये केवल स्लोगन मात्र नहीं रह गया है योग हमारे स्वास्ते शरीर और मस्तिक्ष के लिए बहुत जरूरी हो गया है योग से होने वाले फायदों से भी आज हर कोई परीचे थे यही कारणे कि अब लाको करोडों लोगों ने अपनी देन चर्य में योग को शामिल किया है योग की बढ़ती लोग प्रियत्या का यही नतीजा है कि आज बड़े तो बड़े चोटे बच्चे भी खुद को योग से जोड़ कर योग गुरू बन रहे हैं ऐसे ही हैं जनपद मुरादबाद के कक्षा 6 में पढ़ने वाले 11 साल के नन्ने यो योग के चेतर में देश का नाम रोशन करना चाहते हैं और योग को ही अपना केरियर भी बनाना चाहते हैं वहीं योग के चेतर में बच्चे की सफलता, मेहनत और लगन को देखते हुए आज पारस के माता पिता खुद पर गर्व महसूस करते हैं पारस की मा बबीता सिंग का कहना है कि उनका बेटा योग के चेतर में देश का नाम रोशन करने के लिए बहुत मेहनत करता है वे हर रोज सुबा तीन घंटे पारस योग करता है और अपने माता पिता दोस्तों पड़ोसियों को भी योग सिखाता है और योग के फायदे भी बताता है बताता है और योग करने की पिरिणा जैसे रोज की दिन चरह में बच्चे मौयल का यूज करते हैं तो वैसे ही पारस मौयल देखा करते थे तो अचानक से बाबारामदेश जी की वीडियो उनके सामने आई तो उसको देखकर पिर उन्होंने अभ्यास करना सुरू किया पिर इ स्कूल का प्रेपरिशन का टाइम नहीं होता है वो अपना अभ्यास कर लेते हैं फिर स्कूल से आने के बाद में स्टेडी वगर अगर करके साम को इविनिंग में एक घंटा योग में देते हैं अपना बच्चा जिस्टिक में खेल चुके हैं चार वार और अपना राज्य प्रतियोगीता में खेल चुके हैं नैशनल प्लेयर हैं और फ्राडेशन का खेल चुके हैं अब तो होता है क्योंकि सुपिधाय नहीं है और मुरदा सहर में योग को लेके अब काफी जाग रुपता हो गई है बच्चों को भी काफी कॉमडिशन हो रहे हैं इस्कूल में भ लगते हैं बच्चे हमारे आगे चल के अपना और अच्छा लगता है और सपोर्ट भी मिल रहा है सहर तरफ से